सीरियल अनुपमा में आज की एपिसोड में आप लोग देखने वाल है कि आयद्ध जो है उसकी तव्यत ठीक नहीं है अनुज आयद्ध को होस्पिटल लेके आएगी और अनुपमा को भी फोन करके बोलेगी कि आयद्ध की हालत खड़ा बेद और फिर अनुज अनुपमा और आयद्ध ऑस्पिटल में रहेगी क्योंकि जो आयद्ध है उसकी पेट में इंफेक्शन हो गई है इसी वज़े से जो आयद्ध है वह उसकी पेट में दर्द है तो आयद्ध को लेकर साहाँस में चली आती है और वहां पर जो वनराज है वो तो खड़ी-खोटा सुनाने में को भी बहाना अनुछ बोलेगी कि तुम दोनों एक new से मिलने के लिए आयद्धा की भी मारी को भी बहाना रही है तुम भूलेगी कि में और अनुदोस्त बंकर रहूं में और अनु लिविंग में रहू या फीट पती पतनी बन कर रहू जो भी बन कर रहू आपको क्या अनुज वनराज को बोलेगी जी हाँ दोस्तों तो अगले एपिसोड में यानि कि कल के एपिसोड में आप लोग देखने वाले है कि अनुज और यूएस जानी की टिकेट कैं एसल हो चुकिए है तो दूसरी तरफ जो किंचल है वो अनुपमा को बोलेगी जैकी यूएस जाना यानि के उवाफद जाना कोई इतिफाक नहीं है फिर अनुज बोलेगी इतिफाक दूसरा मौका सिर्फ किसमत बालों को ही मिलती है तो ये जानना तो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है कि आखिर अनुज और अनुपमा कब एक दूसरे के साथ यानि कि एक होंगे और छोटी अनुग क्या अनुपमा को एकसेप्ट करेगी या फिर नहीं ये सब जानने के सब्सक्राइब कर दीजिए तो मैं मिलते हूं नेक्स्ट अपडेट के साथ तब देख के लिए बाई बाई